अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को blouse की साइज़ लेने का तरीका बताऊँगी। देखिए, हम सामने से भी लेंथ ले सकते हैं, लेकिन हम बैक साइड से लंबाई लेंगे blouse की। शोल्डर के पास हम टेप को रखेंगे इस तरह। जहाँ हमारी ये शोल्डर की सिलाई है blouse की, वहाँ पर हम इस टेप को रखेंगे। देखिए, इस तरह टेप को रखते हुए हम blouse की लंबाई लेंगे तो ये blouse की लंबाई है थर्टीन एंड हाफ़ इंच। तो हम ये नोटबुक में नोट कर लेंगे, यानी कि साढ़े तेरह इंच लंबाई है blouse की। अब हमने लंबाई ले ली है blouse की, अब हम इसका शोल्डर लेंगे। शोल्डर के लिए हम इस साइड से रखेंगे टेप को, रखते हुए हम बैक साइड से पीछे से इस हिस्से पे, यानी कि जो हमारी ये शोल्डर की हड्डी होती है वहाँ से लेंगे। देखिए blouse की सिलाई थोड़ा नीचे है तो हम नीचे से नहीं लेंगे बल्कि इस हड्डी के पास से लेंगे। तो इनका जो शोल्डर है वो फोर्टीन इंच है, यानी कि चौदह इंच। तो इस तरह हम इस हड्डी के साइड से, यानी कि इस सिलाई से, अगर blouse आपकी फिटिंग अच्छा है तो इस साइज के हिसाब से आप ले सकते हैं, लेकिन अगर blouse की फिटिंग सही नहीं है, शोल्डर ढल रहे हैं, तो आप इस हड्डी के पास से टेप को रखते हुए बैक साइड में इस तरह लेंगे। तो इनका जो शोल्डर है ये फोर्टीन इंच है, तो मैं अब शोल्डर लिख लूंगी फोर्टीन इंच। अब देखिए हम बगल का साइज लेंगे। बगल का साइज लेने के लिए हम नीचे से टेप को डालते हुए राउंड मापेंगे। देखिए राउंड हम बगल के अंदर से टेप डालने के बाद ये साइज आता है सोलह इंच। देखिए इस तरह ये सिक्सटीन इंच है। तो हमने राउंड बगल लिया हुआ है, इसमें हम माइनस और प्लस करते हुए बगल का साइज निकालेंगे। फिलहाल हम सिक्सटीन इंच लिख लेंगे बगल का साइज। अब देखिए हम चेस्ट का निशान लेंगे। चेस्ट का निशान लेने के लिए टेप को हम पीछे से डालते हुए राउंड लेंगे। देखिए टेप को हम राउंड करते हुए चेस्ट का हिस्सा लेंगे थर्टी थ्री इंचेस। चेस्ट में हम दो हिस्से मापेंगे, ये थोड़ा ऊपर का हिस्सा है और थोड़ा सा हम टेप को नीचे हटाते हुए भी एक साइज ले लेंगे। देखिए नीचे का जो बस्ट है उसमें थर्टी फोर इंचेस है, यानी कि ऊपर का जब हमने साइज लिया तो थर्टी थ्री इंचेस है और नीचे का थर्टी फोर इंचेस। तो इसे हम चेस्ट के पास नोट कर लेंगे बुक में। देखिए अब हम कमर का साइज लेंगे तीस इंच। देखिए अब कमर की जो फिटिंग साइज है यानी कि कमर का, वो हमने इस तरह लेंगे नीचे की तरफ से, ये ट्वेंटी नाइन इंचेस है। तो इस तरह हम कमर की चौड़ाई ले लेंगे। अब देखिए हम आस्तीन की लंबाई लेंगे तो हम शोल्डर के पास, सॉरी आस्तीन का जो सिलाई है वहां पर टेप को रखेंगे और इस तरह लेंगे। तो आस्तीन की जो लंबाई है वो हमारी नौ नौ इंच है, नाइन इंचेस।
आप देखिए हम चौड़ाई का साइज़ लेंगे तो चौड़ाई हमारी यहाँ पर इस तरह हम राउंड टेप डालेंगे आस्तीन हाथ के अंदर से, यानी कि आस्तीन के पास से। और तो इसकी जो गोलाई है, जिसे हम गोलाई और चौड़ाई दोनों बोलते हैं, ये हमारी ग्यारह इंच है। तो आस्तीन की लंबाई नौ इंच और चौड़ाई ग्यारह इंच नोट कर लेंगे। अब देखिए हम गले का साइज़ लेंगे। ये जो हमारी शोल्डर के पास सिलाई है, यहाँ से टेप को क्रॉस रखते हुए हम इस तरह गले का लंबाई लेंगे तो सामने का गला हमारा छह इंच है। आप देखिए हमने पीछे का साइज़ लेना है। देखिए इस तरह पीछे का भी साइज़ हमारा सिक्स इंचेस है। तो हम इस तरह से छह इंच ले लेंगे। अब देखिए हम प्लेट का साइज़ लेंगे। शोल्डर के पास से हम टेप को रखेंगे और देखिए इसका पॉइंट हम यहाँ पर टेन इंचेस पर लेंगे। तो इस तरह हम पॉइंट निकालेंगे, प्लेट का पॉइंट टेन इंचेस। देखिए इस तरह हमने सब लिख लिया है साइज़।